स्वागत और अभिनंदन। कई बार किसी सज्जन का मैसेज आया था कि गुरुदेव, एक ऐसी हवन पद्धति बताएँ जो कि ग्रीष्म ऋतु के हिसाब से बड़ा उपयोगी हो। और मैं इसीलिए आप लोगों के लिए नव संवत्सर चैत्र की प्रतिपदा से आपको प्रत्येक दिन अपने इष्ट मंत्र से, देवी जी के मंत्र से, जो मैं अभी आपको हवन सामग्री बताने जा रहा हूँ, यज्ञ सामग्री बताने जा रहा हूँ। यज्ञ एक बड़ा रूप होता है, हवन एक छोटा होता है। पारिवारिक स्तर पे जो होता है और सूक्ष्म रूप में होता है, वो हवन होता है, होम कहलाता है। तो मैं आज होम की बात कर रहा हूँ। होम और हवन में कोई अंतर नहीं है, पर्याय है। और यज्ञ जो है, हवन का होम का एक बड़ा रूप है। तो हम चलते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अपने घर में किस तरह की सामग्री का प्रयोग करे, जिससे कि गर्मियों में उसका स्वास्थ्य अच्छा रहे, आसपास का जो वातावरण है वो शुद्ध रहे और उसके घर में लक्ष्मी का वास हो, उसके अंदर जो उसके घर में श्री की वृद्धि हो, धन की वृद्धि हो, अर्थ की वृद्धि हो, उसका आर्थिक जीवन अर्थात वो अर्थार्थी जो है उसका आर्थिक जीवन सुख समृद्धि पूर्ण हो। आइए चलते हैं। तो सबसे पहले आपको नोट करना है, मैंने कुछ चीज़ें नोट कर रखी हैं आपको बताने के लिए। उसमें यह है कि इंद्रजौ इंद्रजौ 25 ग्राम, चिरायता 50 ग्राम, लाल चंदन 50 ग्राम, सफ़ेद चंदन 50 ग्राम, छोटी इलायची 10 ग्राम, कमलगट्टा 50 ग्राम, लौंग 10 ग्राम, कपूर 20 ग्राम, शक्कर 100 ग्राम, घी या तिल का तेल ये आपका 100 ग्राम। इन चीज़ों के आप मिश्रण करके रख लीजिए और इसका आप अपने घर में 108 आहुति श्री सूक्त से या लक्ष्मी सूक्त से या फिर गायत्री मंत्र के साथ में आप इस जो वनस्पतियां बताई इनकी आहुति आप रोजाना दीजिए। सुबह को दे सकते हैं, शाम को भी दे सकते हैं। कुछ लोग आधी रात की साधना करते हैं, उसमें भी दे सकते हैं, जो तंत्र तांत्रिक प्रयोग करते हैं। अब इसके करने से क्या-क्या होगा इन वनस्पतियों का थोड़ा मैं गुणात्मक आपको कुछ फ़ायदे बताता हूँ। ये जो इंद्र जौ है, अगर इसकी आहुति लगती है और वो जो धुआँ होता है चारों ओर जाता है, जिन लोगों के खून में खराबी है, जिनको ब्लड कैंसर की संभावनाएँ रहती हैं, वो ख़त्म हो जाएँगे। हमेशा ध्यान रखिएगा, मैं एक वैज्ञानिक बात कह रहा हूँ कि हमारे शरीर में जो बीमारियाँ आती हैं वो प्राय तीन जगह से आती हैं। नंबर एक होता है हमारे खान पान पृथ्वी के दूषित होने से। पृथ्वी के दूषित होने का मतलब है जो हमारा पृथ्वी से पैदा हुई चीज़ें हैं, फल हैं, फूल हैं, और जो भोजन है, अन्न है, चावल है, गेहूँ है, कुछ भी जो भी आप ठोस रूप में ग्रहण कर रहे हैं, तो पृथ्वी के दूषित होने पे, हमारे अन्न के दूषित होने पे ये दिक्कत होती है। दूसरी बात, उससे ज़्यादा जो सूक्ष्म है वो पानी है। आप जो पानी पीते हैं उसके अंदर जो दोष होता है उससे हमारे अंदर दिक्कत पैदा हो जाती है। इसके अलावा एक तीसरा मार्ग है वायु के माध्यम से, जो हम श्वास लेते हैं, जब वायुमंडल दूषित होता है तो हमारी जो प्रतिरक्षा प्रणाली है, जो हमारा शारीरिक तंत्र है, रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वो कम हो जाती है और हमारे अंदर बैक्टीरियल वायरस और वायरस के द्वारा हमारे शरीर के अंदर, खून के अंदर वो जीवाणु चले जाते हैं, कीटाणु चले जाते हैं और हम बीमार पड़ जाते हैं। हालाँकि हम भोजन तो शुद्ध खा लेते हैं, पानी को भी शुद्ध करके पी रहे हैं, ले रहे हैं, लेकिन हम वातावरण को शुद्ध नहीं कर पा रहे हैं। हवा को आप कैसे शुद्ध करोगे अपने आसपास के वातावरण को? तो उसके लिए वृक्ष लगाना चाहिए, वृक्षारोपण करना चाहिए ताकि वहाँ ऑक्सीजन की मात्रा अधिक हो और जो विषाक्त पदार्थ हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में वृक्ष उसके लिए अपना आहार बना ले। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। इसी प्रक्रिया को हमारे भारतीय सनातन ऋषि मुनियों ने क्या किया, यज्ञ के द्वारा शुद्ध किया। जैसे आप सभी जगह वृक्ष नहीं लगा सकते हैं, वृक्षारोपण नहीं कर सकते हैं, तो आपको एक सरल प्रक्रिया हमारे ऋषियों ने बताया। वो प्रक्रिया यह है कि कौन से वृक्ष की आपको छाल लेना है, लकड़ी लेना है, फूल लेना है, पत्ती लेना है, है ना, उसका पाउडर बना करके फिर आप उसको अगर हवन में डालते हैं, आग में डालते हैं, और उसके डालने से जो धुआँ फैलेगा, उससे जो धूम्र फैलेगा, उसकी जो सुगंध से जो आपके आसपास के वातावरण में जो बैक्टीरिया होंगे, जो जीवन के खिलाफ हैं, जीवन के विरुद्ध हैं, जो जीवन को हानि पहुंचाने वाले हैं, तुम्हारे स्वास्थ्य को हानि पहुंचाने वाले हैं। तो भाइयों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो यज्ञ पैथी है, जो यज्ञ चिकित्सा है, यज्ञोपैथी है, जो हवन प्रक्रिया है, यह पूरे मानव के कल्याण के लिए, पशु पक्षियों के जीवन को भी कल्याण के लिए है। क्योंकि जब हमारे अंदर स्वस्थ वायु नहीं जाएगी, स्वस्थ ऑक्सीजन नहीं जाएगी, तो हम सब बीमार होते चले जाएंगे, फिर चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, कोई भी हो। तो सनातन धर्म की जो सर्वे भवन्तु सुखिनः का जो एक उद्घोष है वो निरर्थक नहीं है, निराधार नहीं है। उसके पीछे बहुत बड़ा विज्ञान छुपा हुआ है, बहुत बड़ा जीवन उपयोगी रहस्य है, सूत्र है, मंत्र है। तो जो भी, चाहे वो मुसलमान भाई हो, ईसाई भाई हो, कोई भी, जैसे कि हम आसपास ऐसे जड़ी बूटियों का छिड़काव करते हैं, जैसे मच्छर भगाने के लिए करते हैं, हम कॉइल लगाते हैं, तो इस हवन को तुम कॉइल समझ के इस्तेमाल कर लो, ताकि तुम्हारा शारीरिक स्तर पे, मानसिक स्तर पे और तुम्हारे परिवार के लोग बीमारियों से बच सकें। क्योंकि दो ऋतुएँ जब मिलती है, गर्मी सर्दी मिलती है, बरसात और जाड़ा मिलता है, जब सीजन मिलती है, तो होता क्या है, सर्दी और गर्मी के मिलने से ऐसे ऐसे जीवाणु, ऐसे ऐसे कीटाणु पैदा होते हैं जो हमारे श्वास के माध्यम से, हमारे भोजन के माध्यम से, हमारे पानी के माध्यम से जो इन चीज़ों को दूषित कर देते हैं और हमारा शरीर भी अस्वस्थ हो जाता है। तो प्लीज़ इस इस विधान को जो मैं बता रहा हूँ, आप अपने जाति धर्म से प्लीज़ इसको मत जोड़िएगा, यह स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे हम लोग अगरबत्ती लगाते हैं, धूप बत्ती लगाते हैं, तो ठीक इसी प्रकार से एक इसका एक रूप है, वैज्ञानिक रूप है। तो आपको मैंने बताया कि जो इंद्रजौ होता है वो आपके ब्लड कैंसर को दूर करता है और आपके श्वास के माध्यम से जाता है, तो जो बवासीर के कीटाणु हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, खून की गर्मी शांत हो जाती है। दूसरा है चिरायता। चिरायता जो है आपके खून को शुद्ध करता है। जब इसका धुआं आपके घर में आसपास जाएगा तो लोगों के लिए जो मलेरिया की शिकायत होती है, पुराना बुखार होता है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। लाल चंदन के अंदर एक पौरुष की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, पुरुषार्थ होता है इसके अंदर, आ, आ, जो वीर्य का स्ट्रांगनेस है वो मजबूती बढ़ती है और शरीर के अंदर खून की मात्रा, रक्त की मात्रा बढ़ती है, क्योंकि ये लाल चंदन है। सफ़ेद चंदन आपके अंदर शीतलता प्रदान करेगा। हार्ट रोगी जो हैं, जो घबराहट होती है, उन लोगों के लिए ऐसा हवन करना चाहिए इसको मिला करके। सफ़ेद इलायची, छोटी इलायची भी कहते हैं, इसके लिए आप अपने जब हवन सामग्री में अपने धुआरे में शामिल करेंगे, यज्ञ में शामिल करेंगे, तो आपके अंदर जो है बल, वीर्य, पौरुष बढ़ेगा, शांति बढ़ेगी, दिमागी रोग जो माइग्रेन वगैरह की शिकायतें हैं वो कम होती चली जाएंगे। कमल गट्टा का जो प्रयोग बताया गया है, कमल गट्टा एक लक्ष्मी का सूचक है, सुख समृद्धि का सूचक है। यदि आप इसको लेते हैं और साथ में जिन माताओं बहनों के गर्भपात होने की संभावनाएं रहती हैं, गर्भ के बच्चे को भी ये बहुत मजबूती देता है। ऐसी महिलाएं जो गर्भवती हैं उनका गर्भपात होने की संभावनाएं खत्म हो जाती हैं। लौंग, लौंग एंटीबैक्टीरियल है, एंटीफंगल है, और जब आप कहते हैं लौंग का तेल दांत में रख लो, दांत में दर्द नहीं होता। इसी प्रकार से ये आपके जीवाणुओं को जो श्वास के माध्यम से जा रहे हैं उनको ख़त्म करती है, जिसको टीबी है, ब्लड कैंसर है और जिसकी याददाश्त कमज़ोर है, जिसके सिर में दर्द रहता है, जिसको थकान आती है और नपुंसकता आ रही है, तो ये इसको मिला करके आप हवन करते हैं तो ये दिक्कतें दूर हो जाएंगे।
कपूर कपूर को आप कभी भी, कैम्फर को कभी भी किसी भी ऋतु में आप जलाइए, सुबह शाम आप जला के रख दीजिए। अगर आप मुसलमान हैं तो आप आरती मत करिए, लेकिन आप कपूर को जला करके, आप दीपक जला करके आप रख दीजिए अपने ताक में कहीं भी, तो निश्चित रूप से पाँच ग्राम कपूर आपके कम से कम 500 स्क्वायर फीट एरिया को कवर करेगा। 500 स्क्वायर फीट एरिया को कवर करेगा, वहाँ जीवाणु खत्म हो जाएँगे। हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में सुबह शाम पाँच ग्राम कपूर को जला के जो आरती करने का नियम बताया गया है वो धार्मिक बना दिया गया, क्योंकि लोग धर्म से जुड़ करके किसी चीज़ को जल्दी स्वीकार कर लगते हैं, मजहब से जुड़ करके। लेकिन सत्य यह है कि इसमें एक वैज्ञानिक तथ्य है, सुबह शाम पाँच पाँच ग्राम कपूर को जलाने से घर में, क्योंकि सुबह शाम ही अटैक ज़्यादा होता है, जो जीवाणु कीटाणु होते हैं वो जब सूर्य छिप रहा होता है और अंधेरा आने जा आ रहा होता है, कहते हैं कि अंधेरा कायम रहे, क्लिविस बोलता था ना शक्तिमान में, तो जब अंधेरा आता है और सूर्य छिप रहा होता है, सूर्य की गर्मी कम हो रही होती है, ऐसे समय पे अटैक होता है भूत प्रेतों का या फिर जो जीवाणु है कीटाणु है उनका। तो सुबह शाम आरती का विधान यही है कि आप उसको जला के रखिए ताकि जो है वो आपके घर में पनप ना पाए। माने 500 मीटर 500 स्क्वायर फीट एरिया के लिए 5 ग्राम कपूर जो है पर्याप्त होता है। आप इसका लाभ उठाएँ। ये एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है। बहुत सारी वीडियो में मैंने इस पे कोरोना को बहुत सारी चीज़ों पे बनाया है, कैम्फर के विविध प्रयोग। इसके अलावा शक्कर है, शक्कर आपकी केमिस्ट्री को मजबूत करती है, एक रसायन है शरीर के अंदर जो है एक ऐसी कैलोरी आपको मिलेगी इससे, ताकि आपके जीवन में मधुरता बनी रहे, मृदुता बनी रहे, सौहार्दता बनी रहे और आपके अंदर शुगर का लेवल कम ना होने पाए, क्योंकि कड़वी चीज़ें पड़ी, चिरायता पड़ा है तो ये आपके शुगर के लेवल को कम करेगा, लेकिन इतना कम ना हो जाए, उसको बैलेंस करने के लिए मिठास की ज़रूरत है, सुगंधी की ज़रूरत है, तो उसके लिए शक्कर है। और तिल का तेल, हाँ, इस एक बसा की भी ज़रूरत होती है, बसा की भी आवश्यकता होती है, शरीर के अंदर चिकनाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब तेल या घी के साथ में इसमें क्या होता है, जीवाणु और कीटाणु हमसे दूर रहते हैं और हमारे अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बनी रहती है। ये जानकारी मैंने आपको संक्षेप में दिया है और इसका आप लाभ उठाएं। आपके घर में सुख समृद्धि बढ़े, लक्ष्मी का वास हो और धन का वास हो। और जो लोग हवन करना चाहते हैं वो लक्ष्मी सूक्त से, श्री सूक्त से कर सकते हैं, गायत्री मंत्र से कर सकते हैं, नवार्ण मंत्र से कर सकते हैं। और जो मुसलमान भाई बंधु अगर कुछ करना चाहते हैं वो कहेंगे तो उनके अंदर आयतें होती हैं, वो अपने इसको सुलगा करके, इसको सभी जड़ी बूटियों को एक कंडे की आग में सुलगा करके आप रख दीजिए, एक कोने में रख दो घर के किसी कोने में, और आप अपने अल्लाह ताला के नाम को अपनी तस्वीर के साथ में जपते जाओ। दुआ और दवा दोनों चाहिए। फिर मिलूंगा नई जानकारी के साथ। ओम।